टिल ये आठ साल होने जा रहा है Modi ji, आपने सत्तर साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया। आज यहाँ के जनता को रोड पर आना ही, इनको भागने का मौका नहीं दिया जाए कि गुजरात भी भाग सके दिल्ली छोड़ के। जो नारा दो हज़ार चौदह में लगाया था वो नारा दो हज़ार चौबीस में लगा के आएंगे Modi ji. इससे पहले जो भी सरकार थी देश हित में नहीं थी, देशभक्ति की बात नहीं थी।
महंगाई,
आज ये आठ साल में ये देशभक्त हो गए कि अब घर में सोने पे, उठने पे, बैठने पर भी जी एस टी लगाएंगे। मैं तो पूरे भारत की जनता को कह रहे हैं कि रोड पर आ जाएं और इस सरकार को सबक सिखाएं, और श्रीलंका की जनता की तरह भारत की जनता को रोड पर आना ही पड़ेगा। ये जो लुटेरे लोग बैठ गए हैं और पूरे हिंदुस्तान की सत्तर परसेंट जनता को का सिरिंज लगा के खून चूस लिया इन्होंने।
मगर लगातार कफन से लेकर के खाने पीने की चीज कभी नहीं देखा गया था कि उस पर टैक्स किसी सरकार ने लगाया, मगर आज केंद्र सरकार ने सब चीजों को टैक्स से जोड़ दिया है। कैसे देख रहे हैं इस पूरे मामले?
देखिए, दो पहलू है। एक पहलू तो इन्होंने दो हज़ार चौदह में जिस तरह मोदी सरकार ने नारा लगाया था, महंगाई है, महंगाई है, महंगाई है, गैस सिलेंडर जो था दो सौ चालीस रुपए वाले को भी वो महंगाई ही कहते थे। सत्तर रुपये लीटर तेल था, डीजल था, पचास रुपये डीजल था, सत्तर रुपये तेल था, तो महंगाई थी। ये नारा था दो हज़ार जनता दो हज़ार चौदह के इलेक्शन में Modi ji, और इसी नारे के बेस पे पूरे हिंदुस्तान की जनता को आपने बलगलाया। और दो हज़ार चौदह के बाद टिल ये आठ साल होने जा रहा है Modi ji, आपने सत्तर साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया। आज़ादी के बाद से आज तक इस तरह की महंगाई नहीं थी। क्या माननीय प्रधानमंत्री जी दो हज़ार चौबीस में इसी नारे पर आएंगे इलेक्शन लड़ने? जो नारा दो हज़ार चौदह में लगाया था वो नारा दो हज़ार चौबीस में लगा के आएंगे Modi ji?
देश हित में ये तमाम चीजों को किया जा रहा है, इस कारण ये सरकार बता रही है महंगाई।
इससे पहले जो भी सरकार थी देश हित में नहीं थी, देशभक्ति की बात नहीं थी। आज ये आठ साल में ये देशभक्त हो गए हैं। ये सारी महंगाई चरम सीमा पर पार कर दिए। करीब करीब साठ से सत्तर परसेंट जो गरीब लोग हैं, मिडिल मिडिल क्लास और लो इन मिडिल इनकम ग्रुप और लो इनकम ग्रुप के लोग कहाँ जाएंगे? आटा, चावल, जिस चीज़ पे कभी जी एस टी हुई नहीं थी उस चीज़ पे इन्होंने लगा दिया। अब हमको लगता है कि अब घर में सोने पे, उठने पे, बैठने पर भी जी एस टी लगाएंगे।
आप लोग सड़क पर निकलने वाले हैं महंगाई को लेकर के।
मैं तो पूरे भारत की जनता को कह रहे हैं कि रोड पर आ जाएं और इस सरकार को सबक सिखाएं। ये आपके आप देख लीजिए अभी ताज़ा ताज़ा श्रीलंका का क्या हाल हुआ।
और श्रीलंका की जनता की तरह भारत की जनता को रोड पर आना ही पड़ेगा। ये जो लुटेरे लोग बैठ गए हैं, चंद लोगों को देश का रुपया लूट करके भागे भाग ये देते जा रहे हैं और पूरे हिंदुस्तान की सत्तर परसेंट जनता को का सिरिंज लगा के खून चूस लिया इन्होंने। अब क्या बोलेंगे मोदी जी? मोदी जी मोदी जी के लिए बोलने की जगह है, एन डी ए को बोलने की जगह है, कहीं पे कोई गुंजाइश छोड़ा इन्होंने? अब एक ही गुंजाइश है, भारत की जनता को रोड पर आना है और इनको खदेड़ के श्रीलंका की तरह, जिस तरह श्रीलंका की अवाम अवाम ने रो, रोड पर आ गई थी, जिस तरह राष्ट्रपति भागे, जिस तरह वहां के प्रधानमंत्री भागे, आज यहाँ के जनता को रोड पर आना ही, इनको भागने का मौका नहीं दिया जाए कि ये गुजरात भी भाग सके दिल्ली छोड़ के।